नमस्कार मित्रो आजे लिखी का श्री दिप्ती अडेद्रा उस पे उर्फे स्पर्ष ने कल में सामड़िशू ए दिरजतो राख स्वाथी दुखना मारगे जवू स्वाथी सुकना ने दिरजना मारगे जवू ते आपने नक्की करवनों होई छे आजना आधुनिक जमाना मां पहला करता सुवी दाव वदी छे परन तो दुखने अशान्ती ओचा थवाने बदले वदी किया छे आजे आपने बदा टच स्क्रीन ना उपियो करता थाई गिया छे एक टच करवा थी जोईये ते मेलवी शकाई छे जेनों फाइदो तो छे पाण साथे गेर फाइदावा पाण होया छे आजे आपने बदा ने उत्तावले करवा छे अधिरायनों रोग लागू पड़ियो छे अने दरेक लोको आंगणी ना टेरवे काम करता थाई गिया अरे एक टच करो ने जे जोईये ते पामो जेना कारेने दिराजने मुल्यों सता दोवान थतो जोवा मला छे दिराज ये पगवाने आपेलू एक वर्दान छे आपना दर्म गरंथो आपने गणो बदो शिख्वे छे जमके रामायान जेमा मने शबरी ने प्रतिती दिराजमा देखाई छे शबरी जरे पांच वर्ष ना आताने त्यारे तेना पिताए शबरी ना लगना करवानों नक्की करियो परन्तो शबरी कहे शबरी ना कहे पिताजी मारे लगना नथी करवा पिताजी पुछू कैम तो कहे छे के मारा गुरु जी अमने कीदू छे के जो तुँ राम नामनों स्मरण करिश्टो एक दिवस चरूर बगवान आवशे वालावो इतियास कारो सक्षी पूरे छे के आमने आम पांच वरस नी जानी शबरी वे सित्तेर वर्ष नी वृद्धा थाई त्यारे सित्तेर वर्ष बाद भगवान राम शबरी नी जूपडिये आवे छे अम शबरी नी भक्ति नी साथे साथे भगवान राम ने शबरी नी धिरज बहु मिठी रागिये थी पन्य जोने झोने दूखने दिदा मान जोने ठीन दर्शिथयर कारियों पूद्वाद के पहल अननुद कखखञे करे造 कारिय क्या रहात थी ठीन ही णिजफर स्टवाद दी आखञे मानस्मा परिपक्पत की मान पन सचवाई चे, हाँ, मने कबर चे के दीरज राखवी ये कहुँ गणू सहलू चे, पर करवो गणू अगरू चे, आपना मन मा आवता डगला बंद वीचारों ने रोकवा अगरा चे, आपना वीचारों पर थोड़ो काबू राखवाने कोशिश करीशू, साचु काउं, तो बारा चेवन मामा ने दीरज रू मुल्य शूँ चे, एनी साथे समझ मारा पती वीजय है आपी चे, श्रिष्ठता पामता पहला दीरज केड़ो भवी पड़े, ने अंगरेजी में क्या हो चे, कि जे पत्थर गविड़ाज करे चे, तेनी उपर लील बाज तीज नथी, जे अधेरिया चे, तेनी सफ़ता मालती जनती, मुश्किलियों आपणने वदारे शक्ति शाड़ी बनावे चे, ने आजे काम नती थी तो काले थर्षे, एवो वीचारवानों जापने बुली गया चे, धीरजना फ़ल मीठा चे, ये तो मातर कैवा तज रही गई चे, मारा पोता नी जात पर परोसो करो, कोई ना कहवा थी के बोलवा थी, त्यां थी डगो नहीं, जो कोई एवी विकट परिस्थिती तमारा जिवन मा आवी होई ने, तो परिस्थिती ने धीरज पुर्वा पसार करी लो, पचि एक सुन्दर भविश्य तमारी राज होई रही रही अने, जीवन ना साचा आनंदनो स्पर्ष मानता रहो, दिप्ती ओडेद्रा उर्फे स्पर्ष, लेखी काया पनकी दू छले अंतमा, के सतत पोता ना काममा व्यस्ता रहो, मस्ता रहो, अने, जीवन ना साचा आनंदनो स्पर्ष, जीहा, स्पर्ष मानता रहो, ।